हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज की इस वीडियो में हमारे पास है class tenth Hindi का दो हज़ार तेईस के बोर्ड पेपर का फुल सॉल्यूशन। जी हां दोस्तों, इस पेपर का कोड है आठ सौ एक डी सी और आज के इस वीडियो में मैं इसको आपका फुल सॉल्यूशन बताने वाला हूं। ये उन लोग छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है जो आज इसका एग्जाम दे के आए हैं और उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है जो आगे की प्रिपरेशन कर रहे हैं क्लास टेंथ की, यानी इस बार क्लास नाइन्थ में है। तो आपके क्लास टेंथ जो पेपर दे के आए वो अपना आंसर मिला सकते हैं कि आपका किस क्या लगाया और आपने क्या सही किया है। तो आज की इस वीडियो में मैं पूरा आपको फुल पेपर का सोल्यूशन बताऊंगा, तो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, वीडियो को फुल वॉच करना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दो हज़ार तेईस का ये पेपर और समझते हैं। पहला क्वेश्चन जो हमें दिया हुआ है ये कह रहा है शुक्ल युग का नामकरण किस विद्वान के नाम पर किया गया है। तो शुक्ल युग जाहिर सी बात है यहीं से इससे है, आपने बहुत ज्यादा पढ़ा होगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल बहुत बार पढ़ा होगा, तो यही इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सेवा सदन उपन्यास के लेखक हैं, तो सेवा सदन उपन्यास के काफी फेमस लेखक हैं वो हैं मुंशी प्रेमचंद्र जी, यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है शुक्ल युग के नाटककार निम्नलिखित में से कौन नहीं है। तो शुक्ल युग के जो नाटककार नहीं है वो यहाँ पे भारतेंदु हरिश्चंद्र हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर। फिर है प्रसिद्ध आत्मकथा, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध आत्मकथा है, क्या भूलूं क्या याद करूं के लेखक हैं। दो हज़ार बाईस में क्वेश्चन सॉरी दो हज़ार बीस में क्वेश्चन पूछा भी गया था, इसके राइट आंसर है हरिवंश राय बच्चन, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकार हैं, तो प्रसिद्ध यात्रा साहित्यकार कौन है यहाँ पे, तो राहुल संकृत्यायन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि बहुत सारी इन्होंने यात्राओं में अपना लिखा हुआ है। तो छठवां नंबर का जो क्वेश्चन दिया हुआ है रीतिकाल के वीर प्रसिद्ध वीर रस के प्रसिद्ध कवि हैं, तो भूषण यहाँ पे महाकवि भूषण जो थे वीर रस के काफी ज्यादा प्रसिद्ध कवि थे, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट रामचंद्रिका के रचनाकार हैं, तो रामचंद्रिका के रचनाकार कौन है ये आपको पता भी होगा और बहुत ज्यादा ही आसान क्वेश्चन है, तो यहाँ पे केशव दास जी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा रामचंद्रिका यहाँ पे। और नेक्स्ट जो दिया हुआ है प्रिय प्रवास किसकी रचना है, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी की रचना है यहाँ पे। नेक्स्ट है राम की शक्ति पूजा के रचनाकार कौन है, तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर दस जो दिया हुआ है निम्नलिखित में से कौन प्रगतिवादी युग के कवि नहीं है, तो प्रगतिवादी युग के कवि आपको कौन नहीं है, तो यहाँ पे आपको इसको पता लगाना है। तो प्रगतिवादी युग के जो कवि नहीं है मेरे हिसाब से केदारनाथ अग्रवाल यहाँ पे राइट आंसर होना चाहिए, लेकिन ये आंसर एक बार आप मिला लीजिएगा कहीं से देख के, क्योंकि इसका कंफर्म आंसर मुझे नहीं पता है। नेक्स्ट जो दिया हुआ है हास्य रस का स्थायी भाव है, हास्य यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या देख दिया है, मनु मानव जनु जानव में किस अलंकार में वाचक शब्द किस अलंकार में प्राय प्रयुक्त होते हैं। आपने बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि उत्प्रेक्षा अलंकार यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो गया। मनु मानव जनु जानव लिखा लिख कर लेखित लेख डूब गया दिनमणि आहा व्योम सिंधु सख देख, देख तारक बुध बुध दे रहा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो यहाँ पे सोरठा होगा, सोरठा यहाँ पे इस छंद में है और आप मात्रा लगा के देखेंगे तो सोरठा ही आएगा। फिर है उपसर्ग में कौन सा शब्द नहीं बना। देखिए उपदेश उप है, उपनाम उप है, उपवन में उप है, लेकिन ऊपर में नहीं है क्योंकि ऊपर का कोई अर्थ अलग से नहीं बन रहा है, तो इसलिए यहाँ पे ऊपर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर पूछ रहा है दैनिक शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, दैनिक इक यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट जो दिया हुआ है त्रिवेणी में कौन सा समास है, तो त्रिवेणी में यहाँ पे संख्यावाची द्विगु होता है इसलिए द्विगु समास होगा। नेक्स्ट जो दिया हुआ है इत्यादि का सही संधि विच्छेद होगा, इति धन आदि यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ये आप लगा सकते हैं। फल शब्द का तृतीया विभक्ति बहुवचन है, तो फलय यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। हसत धातु में वचन एवं रूप है, तो हसत धातु में कौन सा वचन और कौन सा रूप है, तो यहाँ पे यहाँ पे मेरे हिसाब से जो होना चाहिए यहाँ पे ये बहुवचन उत्तम बहुवचन या द्विवचन प्रथम पुरुष होना चाहिए। यहाँ पे इसे आप एक बार देख लीजिएगा, कंफर्म आंसर नहीं पता है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट है विश्वास पात्र मित्र से रचे मित्र, ऐसा मित्र समझना चाहिए, खजाना विश्वास विश्वास पात्र मित्र, यहाँ पे बार बार मित्र आया है तो जाहिर सी बात है मित्रता पाठ से लिया गया है और उपर्युक्त गद्यांश के संदर्भ लिखना है तो मित्रता पाठ और आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी, यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर है। और रेखांकित अंश की फिर आपको व्याख्या करनी है। आगे के बीस क्वेश्चन आपको ऑप्शनल उसमें करने थे, बाकी ये सब आपको वर्णात्मक प्रश्न थे, इसे आपके करना था। फिर यहाँ पे लेखक ने विश्वास पात्र मित्र की तुलना में किसकी और क्यों की है, तो इसका आंसर आपको उसी पैराग्राफ में मिलेगा, तो आप वहां पे लिख सकते हैं। अथवा में दिया गया है, ये जो लिया गया है ये लिया गया है ये यहाँ पे इसे आप एक बार पढ़ेंगे ना तो इसमें कहीं ना कहीं ऐसा सब जरूर आया होगा जो यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से ये लिया गया है ममता पाठ से, ममता पाठ से यहाँ पे जयशंकर प्रसाद जी बिल्कुल राइट आंसर लेखक हो जाएंगे। इसका क्वेश्चन आप देख सकते हैं और क्वेश्चन इसका लिख लीजिए, मतलब राइट आंसर इसका दे दीजिए। फिर नेक्स्ट जो दिया हुआ है निम्नलिखित में से किसी एक पर प्रश्नों के आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उद्धव मन न भय दस बीस एक उद्धव सौ श्याम संग, तो यहाँ पे इस प्रकार ये पूरा पैराग्राफ आपको दिया गया, देख सकते हैं। और यहाँ पे इसमें कुछ क्वेश्चन पूछा गया, संदर्भ लिखना है तो पद पाठ से लिया गया है, यहाँ पे पद हाँ पद पाठ से लिया गया है तो यहाँ पे इसको आपको लिखना है। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, इंद्री शिथिल गई ए केशव बिन ज्यों ही बिन शशि, तो इसका आपको लिखना है कौन सा अलंकार है ये लिखना है, ठीक है। फिर अगला यहाँ पे पूछा गया विषुवत रेखा का वासी जो जीता है जहाँ पर आपका रखता है अनुराग लौकिक वह भी अपनी मातृभूमि पर ध्रुववासी का। तो ये आपको जो लिया गया है ये पार्ट का नाम तो कंफर्म नहीं पता है, लेकिन ये आप देख लीजिएगा एक बार और इसे आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो यहाँ पे विषुवत रेखा का जीवन कैसे व्यतीत होता है, तो गर्मियों में व्यतीत होता है, ये सब आप लिख सकते हैं। फिर उसको आप पूछा गया है यहाँ पे कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसी एक पर संस्कृत संदर्भ सहित अनुवाद कीजिए। तो यहाँ पे वाराणसी सुप्रसिद्ध प्राचीन नगरी है, यह विभिन्न मतलब गंगा के कूल पर स्थित है, विभिन्न तरंगों वाली गंगा के कूल पर स्थित है, किनारे पर स्थित है। इसके घाट वलयाकृत पंक्ति और धवला मतलब धवल में चंद्रिका की चांदनी बहुत ही अच्छी लगती है। इस प्रकार आप इसको हिंदी अनुवाद कर देना था। फिर उसके बाद यहाँ पे एक और हिंदी अनुवाद पूछा है, मतलब अथवा में पूछा गया है, वो वाला आप कर सकते हैं। मानव जीवन संस्करणम संस्कृति, तो यहाँ पे ये वाला आप कर सकते हैं, चाहे वो वाला कर सकते हैं। फिर यहाँ पे पूछा गया है हमें जो है ये पूछा गया है श्लोक से, मतलब किसी एक का संस्कृत में संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। आप दो दूरगामी चा साक्षरो न चा पंडिता अमुखा स्फुट वक्ता चा ना यो जानस सा पंडिता, मतलब इसको आपको करना है हिंदी में अनुवाद और इसका लिखना है संदर्भ प्रबुद्धो ग्रामीणा, यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि ये प्रबुद्धो ग्रामीणा से लिया गया। अथवा में मान हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न सोचति, काम हित्वा भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत, यहाँ पे इस, इसको आपको करना है। फिर उसके बाद अपने कह रहा अपने पठित गद्यांश किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, ठीक है। तो आपने यहाँ पे मुक्त खंड का बेज्योति जवाहर जो भी आपके ज़िले में हो उसको आप देख लीजिए और इसको कर लीजिए, ठीक है। ये जो भी आपके ज़िले में हो आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद पूछा गया है दिए गए दिए गए गद्यांशों में किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बहुत इंपॉर्टेंट थे और यही आए थे, बताया भी गया था आपको। फिर उसके बाद दिए गए कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय देते हुए उसकी प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। ओनली जीवन परिचय लिखना, साहित्यिक परिचय पर ध्यान मत दीजिएगा। महाकवि सूरदास, डॉक्टर राजेंद्र यहाँ पे दिया गया महाकवि सूरदास, बिहारी लाल, महादेव वर्मा और श्याम नारायण पांडे, चारों में से जो भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे एक श्लोक लिखना है, पूरा पैटर्न पिछले साल से बदल गया है इस बार, तो ये सब इधर उधर देखिएगा कि प्रश्नोत्तरांक साथ जरूर डाल दीजिएगा। फिर यहाँ पे कंठस्थ के को एक श्लोक लिखना है। फिर उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है किन्हीं दो के हमें प्रश्नों के उत्तर देने संस्कृत में ही यहाँ पे, तो इसको आप चारों में से कोई एक दो भी दे सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे निबंध लिखना है, अधिकतम शब्द सीमा कितना, डेढ़ सौ से दो सौ शब्द, यानी डेढ़ सौ से दो सौ शब्द का मतलब क्या है, तीन पेज। तीन पेज अगर आप इसे लिखते हैं ना, वैसे डेढ़ सौ शब्द का मतलब होता है दो पेज, लेकिन अगर इसे आप तीन पेज से तीन साढ़े तीन पेज लिखते हैं ना तो आपको पूरा नंबर मिल जाएगा। और ये विज्ञान, बेरोजगारी, जल है तो कल है, विद्यार्थी जीवन अनुशासन का महत्व, ये सारे हर साल आते हैं, तो ये यही पूछा गया है। तो बस दोस्तों ये पेपर आज के वीडियो में ही खत्म होता है और इसका पी डी एफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आइए, वहाँ पर इसका पी डी एफ मिलेगा। बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही था। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना और पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में एक नए पेपर के सोल्यूशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।